आज देजी से बदल रहा है भारत वर्ष 2047 तक विकसित भारत के मिशन को पूरा करने के लिए बीते 10 वर्षों से रखी जा रही है मजबूत भारत की नीव और यह सब संभव हुआ है देश के अशस्वी प्रधान मंत्री श्री नरिंद्र मोदी जी के दूर दर्शी विजन के कारण वर्ष 2014 के बाद से मोदी सरकार द्वारा देश की बुनियावी धांचे के विकास में अभूत पुर्व निवेश किया गया है और देश के हर हिस्से में किया गया है अत्याधुनिक इंफ्रास्ट्रक्शर का निर्माण पिछले दस वर्षों में किया गया है भारतिय रेल की विकास परियोज नाओं में 12 लाख करोड रुपे से अधिक का रिकॉर्ड निवेश भारतिय रेल्वे आज एक बहुत बड़े ट्रांस्फोर्मेशन के दोर से गुजर रही है इस दसक के अंत तक भारतिय रेल्वे का पूरी तरह काया कल्प होने जा रहा है इसी क्रम में प्रधान मंत्री जी द्वारा आज देशवासियों को दी जा रही है 85,000 करोड रुपे से अधिक की रेल परियोज नाओं की सौगात जिन रेल परियोज नाओं का आज शिला न्यास और रास्टर को समर्पन किया जा रहा है उनमें शामिल है नई रेल लाइन, मल्टी ट्रैकिंग, इलेक्ट्रिफिकेशन, कार्गो टर्मिनल और डेडिकेट फ्रेट कॉरिडोर से जुड़ी परियोज नाओं प्रधान मंत्री जी आज 10 नई वंदे भारत, 4 वंदे भारत ट्रेनों का विस्तार, 2 नई पैसंजा ट्रेन, एवं 6 राजियों के डिएफसी पर चलने वाली विशेश माल गाडियों का कर रहे हैं, हरी जंडी दिखा कर शुभारम इनके संचालन से देशवासियों को मिलेगा तेज और आराम दायक सफर का अनुभव, एवं माल धुलाई को मिलेगी अभूत पुर्वगती माननिय प्रधान मंत्री जी आज राष्ट को समर्पित कर रहे हैं, डेडिकेटट फ्रेट कोरिडोर का न्यू मकरपुरा न्यू घोलवड सेक्षन और न्यू खुर्जा सानिहवाल सेक्षन साथ ही कर रहे हैं वेस्टन देडिकेटट फ्रेट कॉरिडोर के ओपरेशन कंट्रोल सेंटर का लोकारपन प्रधान मंत्री जी के मार्ग दर्शन में बीते वर्षों में देश में 2500 किलोमेटर से अधिक डेडिकेटट फ्रेट कॉरिडोर का निर्मान किया जा चुका है और आज यह बन चुके हैं देश की सम्रधे के कॉरिडोर इसके साथ ही आज हो रहा है गती शक्ती मल्टी मॉरल कार्गो टर्मिनल, दिजिटल कंट्रोल स्टेशनों, लोको शेट्स और गुड्स शेट्स का रास्ट को समरपन एवं 19 रेलवे वरक्शोप, लोको शेट्स, पिट लाइन्स, कोचिंग डिपो के साथ फल्टन बारामती नई रेल लाइन, एवं 9 इलेक्रिक ट्रैक्शन प्रणाली के अपग्रेडेशन का शिलान्यार्स आज देश की विभिन हिस्सों में नई रेल लाइनों, एवं दोहरी करण, रेल मारगों के विद्युति करण, रेल मारगों में स्वचालित सिग्नलिंग ट्रणाली की स्थापना का भी रास्ट को समरपन हो रहा है और सौर उर्जा से संचालित स्टेशनों का भी किया जा रहा है रास्ट को समरपण इसके साथ ही माननिय प्रधान मंत्री जी आज कर रहे हैं रेलवे स्टेशनों पर स्थापित जन औशधी केंद्रों एवं वन स्टेशन वन प्रोड़क्ट स्टॉल का रास्ट को समरपण जन औशधी केंद्रों पर जहां यात्रियों और स्थानिय निवासियों को किफायती दरों पर दवाय उपलब्द होंगी वही O.S.O.P. स्टॉल्स पर स्थानिय उत्पादों की बिक्री की जाएगी जिससे स्थानिय शिल्पकारों एवं व्यापारियों को मिलेगा प्रोत्साहन प्रधान मंत्री जी देश के विभिन शहरों में रेल कोच रेस्टोरेंट को कर रहे हैं राष्ट को समरपेथ जहां रेल यात्री और स्थानिय लोग लजीज व्यंजनों का उठा सकेंगे आनंद पूरे देश के सरवांगिड विकास का जो महा अभियान माननी प्रधान मंत्री जी चला रहे हैं उसमें ये रेल परियोजनाई मील का पत्थर साबित होंगी इन परियोजनाओं से सिद्ध होता है विकसित भारत के लिए मोधी सरकार का संकल्प यानी मोधी सरकार की गारंटी